हलो इस्टेरेंट्स कैसे हैं आप सब लोग आज हम मोशन का जो है लेक्टर नॉम्बर 11 रिकॉर्ड करेंगे और हम लोग लेक्टर नॉम्बर 10 में 9 में हम लोग ग्राफ के बारे में चर्चा कर रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्टर जान रखीगा तो ग्राफ को औ और आज हम एक्स्प्लोर करने की कोशिश करेंगे दो टाइप के ग्राफ आप लोग को 9th क्लास में पढ़ने हैं एक डिस्टेंस टाइम ग्राफ यानि स्टेंस को किसे इंडिकेट कर रहे हैं एस से और एक आपका है वेलोसिटी टाइम कर्व या स्पीड टाइम कर्व तो द क्या हम लोग देख रहे हैं देखे ग्राफ का मतलब क्या है जो भी जैसे माल लीजे यहां पर हमने पहली कंडिशन रखी है कि एक बॉड़ी अगर रेस्ट में है तो अब उसको ग्राफ के थूरू डिस्टेंस टाइम ग्राफ के थूरू कैसे इंडिकेट करेंगे तो मैं आ ग्यारा बचे में खड़ा हुआ गाड़ी लेकर ट्रैफिक में बारा बच चुके हैं एक घंटे का टाइम बीच चुका है टाइम इस इंक्रीजिंग और हम ग्राफिकल मेथा जब हम लोग ने शुरू किया था तो हम लोग ने ग्राफ किसके बीच में बना रहे रहे हैं डि अब हमारी कंडिशन क्या है बॉडी इस एक रेस्ट ट्रैफिक में टक गए ग्यारा से बारा बज गई टाइम इंक्रीज हो गया लेकिन कोजिशन वहीं की वहीं है यानि देखें डिस्टेंस का वेजिशन हम वाई एक्स पर लेंगे और यानि इसको जीरो मालने और डिस्टें वहीं लेंगे ध्यानरखियागा देखेंस एक पॉजिटिव चीज है तो यहां पर अगर डिस्टेंस बढले दिस्टेंस ब्थलैनक बदल होए तो य एक्स पर पाइंगे और था किदल भाएंगे वाई टाया चु क्यों पड़्टिव एक्स डाया है तो अगर बॉड़ी ए जिस point पर है वहीं पर रखा है, ध्यान रखीगा, तो यह हमारा पहली condition को satisfy करता है, body is at rest को indicate करने का सरीपा, दिमाग में भी set करने, body is at rest का displacement time करके होगा, straight line, इसके straight line, time जिस axis के लिया है, उसके parallel आपको graph बनाने ध्यान रखीगा, दूसरा आपका condition है, यह भी हम दोग देख च accelerated motion, तो मैंने भी use के uniform motion, uniform motion का मतलब क्या है, velocity should remain constant, क्या बोल रहे है, velocity should remain constant, यानि velocity में कोई बदलाव नहीं आना चाहिए, time बदले, लेकिन velocity ना बदले, जबकि पहले वाले case में क्या है, body is at rest, time बढ़ रहा है, लेकिन body की position नहीं बदल रही, next case क्या है, body is in uniform motion, uniform motion का मतलब क्यों होता है, कि अपने बाद वाले time, जैसे मान लीजे time interval, ग्यारा से बारा, एक गंटा, बारा से एक, तो ग्यारा से बारा के बीच में, आपकी जो position बदली है, यानि, वही position बारा से एक के बीच में बदले, वही position एक से लो के बीच में बदले, यह हम पहले चर्शा कर चुके हैं, तो graph कैसा आएगा body is in uniform motion का जो distance time कर रहे हो कैसा आएगा आप shorter में रिखी या बना सकते है y axis of distance लेंगे x axis of time लेंगे तो graph कैसा आएगा straight line कैसा आएगा straight line body is in uniform motion body is in uniform motion का मतलब क्या है velocity ना बतले graph कैसा आएगा cd line clear है यह अपना origin है 0 point है graph का तो भी बुम सकते हैं रहन रखीगा 3rd case आज आपके लिए नजया है इसको देखेगा यहां आज आपके learning है और आपको graph बिल्कुल memorize करने है यहां रखने है straight line and distance time कर दियाने है आपको और ऐसे दिदिया आपको pictorial representation दिया है यहां आपको लिखा है time और यहां लिखा है distance यहां एस और graph अगर सीधी लाएं तो आप इसको देखतर क्या बोलेंगे आप इसको देखतर क्या पर दिक्शन निकालेंगे आपके रिमार्ग से क्या निकालेंगे क्या लिखेंगे body is in uniform motion और uniform motion का मतलब क्याने जो body है वो constant velocity के साथ constant speed के साथ आगे बढ़ रही है जहान रखीगा और मैंने यह कैसे बोला uniform motion के ग्राफ हमारा किसके बीच में ना distance time के बीच है तो graph देखकर आपको सोरना आना ची कि हम क्या बात करना चा रहा है two body moving with different velocities नहीं यह भी हम चर्चा कर चुक है lecture number previous lecture में तो आपको दो अलगलग bodies के बारे में बात कर दो अलगलग bodies के बारे में बात कर रहे हैं हम दोनों को एक साथ ही आप एक साथ ही बनाना चाहते हैं दो अलगलग bodies के लिए distance को आप लेंगे y axis में आप इसको लेंगे time को बिलकुल रच जाला चाहिए धन रखेगा अब यह मालने जे body a के लिए बात कर रहे हैं a body का motion धन रखेगा और यह हम किस लिए बात कर रहे है v body का condition के लिखे two bodies moving with two bodies moving with different velocities नहां रखेगा two bodies moving with different velocities मालब दो अलग-अलग bodies अलग-अलग velocity के साथ travel कर रही है तो उसको कैसे इंडिकेट करेंगे दिखेए last class में एक बहुत important term हम लोग ने use के लिए slope क्या है slope of curve अब slope का मतलब क्या होता है मैं फिर repeat कर देता हूँ आपना जो distance time curve है a body के motion के लिए कैसा आता है यह वाला graph है अब यह positive x यह हमारा positive x direction है क्योंकि यह 0-0 point है धन रखीगा यह positive x direction होगा इसके इदर आया चाहे तो यह negative x direction होगा तो graph जो है a body के लिए बात कर रहा हूँ यह जो a body का motion का जो graph है वो positive x direction ते कितना angle बनाता है वही क्या कराता है slope अभी तड के लिए यह definition अपके लिए sufficient अगर रखीगा तो यह a body के लिए और जो b body का motion है उसके लिए slope हमारा अगर वाली जो slope का मतलब एंगल और एंगल को जो जो इंडिकेट करतें थीटा से तो पहली वाली body का जो slope है थीटा बने दूसरी वाली body का slope का थीटा टू है तो थीटा टू इस more than थीटा बन ये दिख रहा है यह वाला जो एंगल आपोगे कैलकुलेट कर दो तो यह वाला एंगल जादा आएगा और यह वाला एंगल का आएगा तुम लिख सकते हैं यह relation आप लिख सकते हैं ग्राफ से तो जाहन रखेगा distance time curve में जिस body के ग्राफ के लिए slope जादा होगा थीटा जादा होगा उसकी velocity भी क्या होगी जादा क्योंकि slope of आप यह लोग पढ़ चुके slope of इसको लिए slope of st curve gives मतलब अगर आपको st graph दियावा है उस graph का आप क्या निकाल ले slope निकाल ले आप लोग ने slope निकालने का तरीका कैसा निकालेंगे जो भी st curve है जो-भी आपका st curve जैसे a body के लिए st curve पर आपको यह दिख रहा है और b body के लिए st curve आपको यह दिख रहा है तो यह जो st curve का line है a body के वह x-axis से कितना angle बना रहा है तीटा 1 clear answer और b body के लिए तो यह जो slope है किसको define करता है उस moving body का velocity στην ‫olar औस help अब यहां पर आप यह देख सकते हैं ग्राफ से थीटा-2 इस मोर्डें थीटा-1 अब बलडी थीटा-2 किसके लिए है भाडी एकली ग्राफ को देखकर बता सकते हैं और हमाली यही कंडिशन थी two bodies moving with different velocity यानि किसी एक body की velocity दूसरी body के comparison में या तो जाधा होगी या कम होगी या इसी बोल सकते है speed of body A is less than speed of body B. यह भी हम बोल सकते हैं धन रखिया तो यह ग्राफ देखकर यह चीज़े बताना बड़ी important है इतनी सारी theory लिख सकते हैं तो स्लोग निकालने का एक तरीका यह हुआ और दूसरा आज आप कोई तोर बता रहा हूं देखी कैसे बड़ा इंट्रस्टिंग है थोड़ा इसको नोट बनातर बहुत अच्छे से नोट कीज़ेगा वापिस हम ग्राफ एक straight line drop and difference हम रखिगा य आप एक बज़े देखते हैं तो भी बाड़ी की स्पीड कितनी है 20 मेटर पर सेकंड दो बज़े देखते हैं तो भी 20 मेटर पर सेकंड तीन बज़े देखते हैं तो भी 20 मेटर पर सेकंड यानि बाड़ी कॉंस्टेंट स्पीड वेलोसिटी के साथ मूव कर रही है यूनिफ कितना हिंगल बना रहा है, कितना theta बना रहा है एक तरीका को ओप theta निकालके velocity निकाल सकते हैं दूसरा और इस t1 के correspondence आप y-axis पर value check करें, तो y-axis में पर gustaば ब씨 डिस्टेंस कितनी है X1 position कितनी है X1 T1 time पर moving object की position कितनी है X1 एक और अप 10 लेने यह आप लेने T2 T2 time पर object की position क्या है X2 object की position क्या है X2 अब आपको क्या निकालना है slow किसका स्लोप क्यों निकालूं स्लोप क्यों निकालूं तो इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि हम लोगों ने पड़ा है कि स्लोप हमें क्या निकाल के देता है वेलोसिटी निकाल के देता है वो भी प्रूब भी हो जागा है जान रखीगा कैसे स्लोप पॉब हैस्ती कर्व कैसे निकालेंगे तो य पर जो वेडियेबल है यानि वाइब पर जो आपका डिफरेंस ध्यान रखीगा वाइपर डिफरेंस कितना हो जाएगा अपना X2-X1 अपन X एक्सिस पर जो चेंज आएगा वो कितना आएगा T2-T1 और हम लोगे पड़ा है चेंज इन पोजिशन विट रस्टेक्ट तु टाइम क्या देता है वेलोसिटी और यही जो पर ने एक्स टू-X1 अपन T2-T1 जो लिखा है वही स्लोप भी क्यलाता है क्या क्यलाता है स्लोप तो हम लोगों ने क्या पड़ा कि जो आपका डिस्टेंस टाइम कर्व है उसका स्लोप आप निकालने कैसे निकालेंगे य एक्सिस पर आप किसको लिखेंगे Best Sences को लिखेंगे clear है और X-Axis पर आप किसको लिखेंगे time को लिखेंगे फिर आगर आपको स्लोप निकालना है तो X-Axis पर दो अलग लग ताइम आप आप इंच्वट करने पहला T1 करने T1 पर object की position देख लए X1 पर आप T2 थाम सलेक्ट करने उस पर object की position देख लें कितनी आरी है, x2, फिर आपको क्या करना है, y-axis पर जो position में change है, that is, x2-x1, किस की correspondence है, t2-t1 के है, t2-t1, यही क्या कलाता है, slope क्या लाता है, और यही slope, क्योंकि हम लोग पहले पढ़ चुके है, change in position with respect to time, क्या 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 लाता है, velocity, यानि, जो हमारा x-t curve है, जो s-t curve है, उसका slope हमें क्या निकाल के देता है, यानि हमारे लिए जो slope है, वो velocity भी है, जया लखेगा, s-t curve के case में, तो अब अगर मैं short में लिखना चाहूं, देखिए, हम क्या लिख सकता है, velocity निकालने का करीता, change in position with respect to, change in time, क्या आप जानता है, और यही चीज ग्राफ में देखू, तो यह slope के लाती है, और इसी slope को हम एक और तरीके से कैसे निकाल सकते है, theta, तो यह लाइन आप याद कर ले, बहुत अच्छे से आगे भी काम आएगी, जब हम VT curve पड़ रहे होंगे, बहुत important है slope निकालने का तरीका, theta से भी निकाल सकते है, यानि य अगर हमारे graph है, तो यह x-axis है कितना angle बना रहे है, इतना बना रहे है, अगर जादे angle बना रहे है, तो velocity जादा हो जाएगी, कम angle बना रहे है, तो velocity कम हो जाएगी, धर रखीगा, और दूसर दरीकार slope निकालने का, जो y-axis पर जो भी आपने चीज ली है, हमने इस समय क्या ल देखिए, अच्छा मैं अभी आप से एक और चीज पूछ रहता हूँ, इस से पहले जो हम लोग ने graph देखा था, यहां हम लोग ले रहे distance, यहां हम लोग ले रहे time, हमारा graph हम लोग ने जब यह बनाया था, तो हम लोग ने क्या बना था, ग्राफ हमारा straight line था, parallel to x-axis था, ह at rest, अभ हम इसको जो हमने अभी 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 अ कॉंसे पढ़ा कि st curve का जो slope होता है, वो हमको क्या देता है, velocity, क्या देता है, velocity अगर object rest में है, rest का मतलब आपको बताया कि आप traffic में अटक गए है, तो आप वही है, मतलब में कोई velocity नहीं है, आपके velocity कितनी है, zero, rest क गया को देखे लिगे अब प्रोव कर सकते हैं, अभी जो उमने स्लोब का कामन से hu न से definitely कर सकते हैं क्योंकि हमारा जो St गर्व है वो कैसा रहा कारी स्ट्रHAM एप्स्ट्राइब पाह से न कर सकते हैं तो यह बात के बारे क्लियर होगी, क्योंकि यहां पर ST कर्व कैसा है, बिल्कुल स्ट्रेट, यह जो पॉजिटिव X है, उससे कोई एंगल नहीं बना रहा, अब अगर इसी ग्राफ को हम ऐसा बना देते हैं, देखिया, यह जो ग्राफ आया, ST कर्व, इस बार क्योंकि एंगल बना रहा है, तो हम क्या बोलेंगे, यह जो ग्राफ जो हमारा object है, वो एक same velocity के साथ movement कर रहा है, clear है, जब कि यहां पर एंगल कितना है, X-X इसके साथ 0 है, इसकी हम जा बोलेंगे, एंगल 0 है नि थीटा 0, थीटा 0 यानि, थीटा 0 है नि, थीटा 0 है नि, स्लोब 0 और यहां हम जो time selected लेते हैं, यहां T1 और यहां हम क्या selected लेते हैं T2, T1 पर भी position कितनी है, X और T2 पर position कितनी है, X, तो slope निकालने का तरीका हम लोगों पर क्या है, X2-X1 upon Y पर जो value है, T1 के correspondence, distance कितना है, X, T2 के correspondence भी distance कितना है, X, X2-X1 upon T2-T1, अब X, हमारा X2 भी X है, और X1 भी X है, time तो definitely change वो ही रहा है, X में से X गया तो कितना जाएगा 0, यानि, slope कितना हो गया 0, और अगर slope 0 है, इसका मालने velocity कितनी हो जाएगी 0, तो यह हम ऐसे proof कर सकते हैं, चलिए, तो हमारे team concept हो गए, चौथा concept देखीगा, 4th part देखीगा, 2 bodies moving with same velocity, 2 bodies moving with same velocity, यहाँ पे ता 2 bodies moving with different velocity, तो different velocity का अपको, origin से angle को लग लग करने दान रिखीगा, same velocity का मतलब, जो moving object का, जो velocity होगा, वो क्या होगा, same होगा, यानि, slope क्या होगा, same, जब अलग-अलग velocity से move कर रहे थे, तो slope क्या होगा, अलग-अलग, slope कहां से count होता है, विशा, positive x direction से, अब 4th point में के condition लिखीए, 2 bodies moving with same velocity, और अगर same velocity आ जाए, तो दोनों moving bodies का, जो slope है, that should remain same, तो देखी, कैसे बनाएंगे, इसको graphically हम कैसे indicate करेंगे, एक ग्राफ पर कैसे indicate करेंगे, मज़े वाली बात यह है, या हम distance लेने है, time लेने, condition वापिस पढ़ ले, 2 bodies moving with same velocity, क्या आप ये graph बना सकते हैं, बना सकते हैं, तो video pause करें, खुद से बनाएं, और नहीं बना सकते हैं, तो यहां पर देखें, अब इस चीज़ को आप कैसे assume करेंगे, मान लिजे आप railway station पर गए, railway station पर हमारे पास में दो platform है, platform number A और platform number B, मैंने दो अलग-अलग platform की बात क्यों की, क्योंकि दो मुझे क्या करना है, दो moving object के आपको बात की है, दोनों अलग-अलग position पर हैं, दो train खड़ी है, एक platform A पर खड़ी है, एक platform B पर खड़ी है, clear है, अब दोनों same speed से जा रही है, दोनों की velocity same है, बट दोनों की position same नहीं है, तो देखें, इस चीज़ को हम यहां कैसे integrate करेंगे, मालीजे, हमारी जो पहली train है, वो zero point पर खड़ी है, वो zero platform, platform number zero पर खड़ी है, फिर उसमें move करना चालू किया, और move करना चालू किया, इस से move करना चालू किया, uniform motion में उसमें movement चालू किया, मतलब उसकी velocity same है, जान रखियो, यह मालीजे, हमारा object A है, train A है, अब एक और train है, जो अलग position पर रखी है, कहीं और खड़ी है, platform number two पर खड़ी है, three पर खड़ी है, position अलगे, तो positional है, मतलब, वो train यहां से तो शूरू नहीं होगी, इसकी position अलगे, तो उसका graph जो आएगा, जो train A है, उस graph के क्या आना चाहिए, parallel, रेकिये, ऐसा कुछ, क्लियर है, यह train B की बात हो रही है, इसकी यहां से क्यों बना कारेंब करले है, मैं चाता तздर यहीं पर बना लेकिन आको थोड़ा सा अंतर महसूस नहीं होता, मैं चाता तथर यहां पर भी बना सिकता था, लेकिन आको अंतर महसूस महीं होता, इसलिए, मैंने दो मुविंग अब्जेक्ट लिये दो ट्रेनों की बात करी एक लेटफॉर्म ए पर घड़ी है एको में मालतों जीरो पर घड़ी है और एक किसी दूसरी पर घड़ी है माल लीजे सी पर घड़ी है तो दौनों ट्रेन्स की पोजिशन क्या हो जएगी अलग-अलग- पूविट सेम वेलोसिटी बिकॉस दिस वाइक्स से उनके ग्राफ क्याने चाहिए उनके स्लोप क्याने चाहिए सेम अने चाहिए तो देखिए अब इसका एंगल माल लीजे मुझे कितना दिख रहे है 45 डिगरी दिख रहे है तो यहां पर भी एक आप सिंपल यह जो यह वा क्या भाइए अब दौनों के स्लोप क्या गए है सेम एक्सस से क्या रहे है सेम यह ग्राफ दिख एपकर आपक्या बोलेंगे वेलोसिटी ऑफ वी इस एक्वल्डू वेलोसिटी ऑफ ए यह बात है आपको समझ में आज आनी चाहिए गर इसी ग्राफ को मैं ऐसे बना देता य जब तो यह तो यहां पर इप जो मूविंग ऑब्जेक्ट है उसका एंगल ज्यादा है पॉजिटिव एक्से और बी एंगल क्या है पॉजिटिव एक्स डिरेक्शन से टाइम वाले एक्स से एंगल क्या है सेम है तो वेलोसिटी भी क्या होगी सेम होगी विल्पुल अच्छे से दिमांग में ध्यान रख लें समझ लें तो चार पंड हम खतम कर चुके हैं एक्स पंड रिखिये वैं दा बॉडी इस नौन इनि वहाँ पर क्या जाएगा एक्सलारेशन क्या जाएगा एक्सलारेशन आपको घ्यान रखने हैं कुछ पॉट्ट में आपको डेटिनली बताऊंगा इस ग्राफ को कैसे इंडिकेट करना है देखिये तू बॉडी मुविंग विट ये तो अपना हो गया फिफ पॉन देखिए इस यह लोग यहां लॉट करेंığे देखिए कैसे बनेंगे बहुत स्कूर्फ इंपोरेशन कशनओ ृप तो सबस्थ नहीं का सबस्राइगे का जाएगा का चलुब आपका ग्राफ ऐसा हो यह किसको इंडिगेट करेगा एक्सलारेशन को यानि एक चीज़ आप समझ लें जब मोशन कैसा हो नौन उनिफॉर्म मोशन नौन उनिफॉर्म का मतलब क्या है वेलोसिटी इस चेंजिंग और अगर वेलोसिटी इस चेंजिंग विद रिस्पेक्ट तू ताइम तो वहाँ पर हम एक नई टर्विनलोजी इंप्रोड्यूस करते हैं एक्सलारेशन जो की दो टाइ अगर यह वाला कर वाजा है तो एक्सलारेशन तो अगर यह वाला कर वाजा है तो एक्सलारेशन और अगर यह वना कर वा जाए तो रिटार्डेशन यह बहुत अच्छी ट्रिक है आप याद रखेगा मैं इसको भी इंप्लिमेंट ट्रिक आपको बता रहा हूं तो यहाँ पर आप देखें यह ग्राफ कैसा है कैसा है यह इस शेप पर इंडिकेट कर रहा है तो हम इसको क्या दोनेगे दिस एक्सेलरेशन अब यह एक्सेलरेशन है इसको भी पताकरने का मैठट लेगेन आप सिंपल ध्यान रखिए बॉड़ी क्या है एक्सलडरेट्ए रेक्टेड है एक्सलडरेट्टेड मोश्न में ध्यान रखेगा या बहुत अच्छे से संभी समझें इसको पता से अगर समने नहीं आता हम इसको फिर रगले वीडियो में फिर से शुरू करेंगे लेकिन एक बार आप समझिए दो मिट कॉंसेंट्रेट होगे देखिए अब एक्सेलरेशन है पहली बातों भी रहने कि जब भी ग्राफ में कर एस्टी ग्राफ में अगर कर वा जाए तो वो क क्या किया करें याए तैंज्यंट पकिया करें द्रांओ करें है जो कर्फ को केवल एक पॉइंट पे टच करें वा लाइन जो किसी कर्व क किवल एक सिंगल rapport परिन टॉइंटक ऑनि प्सेया मैंने फिर आर पॉइंट लिया यहां पर करी एक चिर्ट लाइंट यह पहला टैंजेंट इस के लिये एक पहली ले लैंट टा गारें के लिए यहां पर भी ऑद करें आप देखें अब की बात है अगल क्या है थीचा वन जब Q-point की बात करें तो एंगल कुछ बढ़ी आप चाहे करें थीटा 2, जब R-point की बात करें तो एंगल और ज़ादा बढ़ी थीटा 3, अब इसको देखके मैं क्या बोल सकता हूं, थीटा 1 is less than थीटा 2 is less than थीटा 3, जैनि सबसे बढ़ एंगल कौन सा है थीटा 3, तो आपके स्पीड आ रही हो, क्या रही है, बढ़ते वे ओर्डर में आ रही ध्यान रखीगा, तो यहां पर हमके बोलेंगे, accelerated motion, फोड़ा समझने की कुशिश कीजेगा आप इस चीज को, यह जो ग्राफ हो इसको इंडिकेट करता है, accelerated motion को ध्यान रखीगा, आप अगर माल दीजे, रिटाडेशन को अगर इंडिकेट करना है, डिस्टेंस टाइम करव में, तो वो ऐसा ग्राफ बनेगा जान रखीगा, अब कैसे आप यह साबित कर सकते हो, कि रिटाडेशन है, अलेकर आपको ट्रिक बता दी, जब भी ऐसा ग्राफ है, रिटाडेशन, जब भी ऐसा दृटेंस फिर दाजा, अब क्या देखेंगे, यहां अंगिल सबसे खिया होता है, वो लाइन होती है, जो किसी करव को किसी एक पॉइंट पे टच करेंए, सिर्फ एक पॉइंट पर. तो पयंत दियह भी थी घ्जिकीगा, सिर्फ एक पॉंट पर हमें, तो कि इंडिकेंगे तो क्या देखेंगे यहां एंगल सब्से ज्यादा था थीका ऑन पाम यह एंगल और कम होगे ठीक सपाल जादा है कि कि टी ट्जा मुझे और कि थेकन ठीक है जादा birthday रिर्ट किटा इस पउइंट फिर चीटीem स्पीड सबसे जाएन तो सबसे जाएगी फिर सपीड कम होई और मड़े पहले यह मैं दो पनालिये मेरे किस पॉइंट पे यह प्रेटि और कि कि wind up होता है बहुत ही बहतरी इन तरीके से 6 पंड आप बिलकुल ग्राफ बनाईएगा समझीएगा बहुत अच्छे समने इस कॉंसेट को अप्रोच किया है जिसमें क्या पड़ा पहला पॉइंट क्या था एक बार हम रिविशन करते हैं पहला पॉइंट क्या था वेन हमें दे 최 paradise फूसर था हम ने उनड़ा when object is in uniform motion ulis Tuesday क्या ऒेलोसिटी लगाता क्या रहना ही चाहिए constant क्या रहना ही चाहिए constant इसका गराफ के जाएगा straight line फिर थर्ड हमने कंडिशन क्या पड़ी ही Two bodies are moving with different velocities तो हमने जाएड़ गराफ बने एक ही origin से एक का एंगल जावा रख एक का एंगल कम रखा फिर फॉर्थ पर हमने लिखा तू बॉडीज आर मुविंग वित सेम वेलोसिटी तो हमने गया कि एक पो जीरो से शुरू कि एक को अलग पोजिशन से शुरू किया दोह का अंगिल गाया था से माया था नक्यम तो शुर्थ और सिब्सक्स कंदिशन दक्ति है तो बॉडीज आर मुविंग इन नौन इनिफर्म शन यादु नौन इनिफर्म मोशन नौन इनिफर्म मोशन का मतलब क्या है वैलोसिटी स्पीड क्या हो रही है यह इने चेंज यह, तो बड़े गिया गटे गिया, तो एक्सलारेशन, तो तो चलार्डजियों को इंडिकेर करने का car यू, और रेटारडीशन को इंडिकेर करने का तरीकर यू, clear है मुझेज़ आमेत, आपको यो बहुत अच्छे से सौनужд हैगा अच्छे से पढ़िएगा नोर्स बनाएगा आज के लिए काफी है